Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास एट मैथ का एक्सरसाइज थर्टीन ए का फाइव नंबर क्वेश्चन से आगे। इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने पूरा फोर्थ तक का क्वेश्चन कंप्लीट देखा था और इस चैप्टर के लिए इंट्रोडक्शन भी आप लोगों ने देखा था। तो आज ये थर्टीन ए एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट होगा, तो वीडियो पर आप लोग लास्ट तक बने रहिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ध्यान से एक एक बात को सुनिए। तो देखते हैं हम लोग, ये देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन में दिया पार्श्व चित्र में वृत्त का केंद्र ओ है जिसकी एक जीवा ए बी बराबर तीस मिमी। ये जो जीवा ए बी दिया इसका माप दे दिया है तीस मिलीमीटर तथा व्यास ए सी, ये व्यास ए सी है, इसका माप दे दिया है चौंतीस मिलीमीटर। जीवा ए बी की, ये जो जीवा ए बी है इसी का कह रहा है ए बी की केंद्र से दूरी ओ डी, ये देखिए ये केंद्र होता है, यहां से यहां तक का दूरी बताना है। और इसके लिए देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसी चारों में से कोई एक सही होगा उसी पर टिक कर देना है। तो टिक करने के लिए पहले तो इसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद ही देखेंगे कि कौन सा सही हो रहा है, तो उस पर टिक करेंगे। तो हम लोग देखते हैं यहाँ, देखिए यहाँ पर एक त्रिभुज बना है, समकोण त्रिभुज, ये लंब है, नब्बे अंश का कोण बनता है। समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय का यूज करेंगे। और यहां से देखिए ये पूरी लंबाई ए बी दे दिया है, जीवा ए बी की केंद्र से दूरी ये पूछ रहा है, ए बी का दे दिया पूरा तीस मिमी। तो देखिए त्रिभुज में जब आएंगे इतना निकालेंगे तो ये आधा होगा पंद्रह मिमी, और ये पूरा लंबाई ए सी देखिए दे दिया है चौंतीस मिमी, यहां तक त्रिज्या होता है आधा, तो उसका आधा कर लेंगे, चौंतीस का तो सत्रह मिमी, और वहां से ये निकाल लेंगे। तो पहले हम लोग लिखेंगे क्या, देखिए दिया है ए बी बराबर दे दिया है वहां क्वेश्चन में तीस मिमी, मिमी का मतलब मिलीमीटर। तो ए बी बराबर जब तीस मिमी दिया है तो हमको तो ए बी नहीं त्रिभुज का ही चाहिए, त्रिभुज इतना है, त्रिभुज में ए डी है, तो ए डी हम लोग निकालेंगे, लिखेंगे इसलिए ए डी बराबर जो ये ए डी निकलेगा ये क्या होता है, ए बी का आधा होता है। तो ए बी का आधा को हम लोग ऐसे लिखते हैं दो से भाग करके, और बराबर ए बी की जगह पर हम लोग लिख लेंगे, देखिए ए बी की जगह पर तीस, तीस बटे दो होगा, भाग करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह मिमी। अब देखिए जो ए डी दूरी निकल गया ये, ये हो गया कितना पंद्रह मिमी। और अब हमको इस त्रिभुज के लिए ए ओ चाहिए, पूरा ए सी लंबाई देखिए दे दिया चौंतीस मिमी। हम लोग फिर लिखेंगे चूंकि ए सी बराबर दे दिया है चौंतीस मिमी, लेकिन हमको ए सी नहीं चाहिए, हमको त्रिभुज में चाहिए इतना, ये ए सी पूरा यहां तक है, तो ए ओ हम लोग निकालेंगे, लिखेंगे इसलिए ए ओ बराबर इस ए सी का आधा होगा ए ओ, तो लिखेंगे ए सी बाई टू, और ए सी देखिए चौंतीस है तो चौंतीस बाई टू हो जाएगा, और भाग करेंगे तो हो जाएगा सत्रह मिमी। अब देखिए जब हमको ए ओ पता हो गया, ए डी पता हो गया, तो हम लोग ओ डी निकाल सकते हैं, यही ओ डी पूछा है। तो हम लोग फार्मूला लिखेंगे, लिखेंगे त्रिभुज ए डी ओ में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। अब पाइथागोरस प्रमेय का हो, क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण एओ है तो एओ का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब ओडी है तो ओडी का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है, आधार एडी है तो एडी का स्क्वायर। अब देखिए सबका मान रखते हैं, एओ का मान यहाँ देखिए निकल गया है सत्रह मिमी, तो सत्रह का स्क्वायर कर देंगे बराबर ओडी, ओडी देखिए यही पूछा है तो ओडी के जगह पर हम लोग ओडी ही रहने देंगे, ओडी का स्क्वायर प्लस एडी का भी मान यहाँ हमने निकाल लिया है पंद्रह मिमी, तो रख देंगे पंद्रह का स्क्वायर और इसी को सॉल्व कर लेना है। तो हम लोग यहाँ देखते हैं, तो अब हम लोग यहाँ सॉल्व करेंगे इसके बाद। तो देखिए सत्रह का स्क्वायर है, सत्रह का स्क्वायर मतलब दो बार जब सत्रह गुणे सत्रह करेंगे तो होगा दो सौ नवासी बराबर ओडी का स्क्वायर यही रहेगा, ओडी का स्क्वायर ही, और प्लस पंद्रह का जब स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस। पंद्रह पर दो का मतलब पंद्रह गुणे पंद्रह करेंगे तो दो सौ पच्चीस होगा, और यहाँ सत्रह गुणे सत्रह करेंगे तो दो सौ नवासी। हमको ओडी निकालना तो दो सौ पच्चीस को इधर करेंगे तो दो सौ नवासी माइनस हो जाएगा, प्लस में है बराबर की इधर आएगा तो माइनस में दो सौ पच्चीस, और इधर बचेगा ओडी का स्क्वायर। अब देखिए दो सौ नवासी में से हम लोग दो सौ पच्चीस को घटा लेंगे तो जब घटाएँगे तो हो जाएगा चौसठ बराबर ओडी का स्क्वायर। हमको स्क्वायर में मान नहीं चाहिए, केवल ओडी चाहिए। स्क्वायर को इधर करेंगे तो ऐसे रूट में हो जाएगा चौसठ और बराबर इधर हो जाएगा ओडी। अब रूट का मतलब इसका वर्गमूल निकालेंगे, चौसठ का वर्गमूल होता है प्लस माइनस आठ बराबर ओडी। तो प्लस और माइनस में आया है तो लंबाई हमेशा प्लस में होता है, इसलिए माइनस को हम लोग छोड़ लेंगे, लिखेंगे इसलिए ओडी बराबर आठ मीमी, सब मीमी में दिया है तो हम लोग मीमी लिखेंगे। अब यहाँ देखिए आठ मीमी में ऑप्शन फोर्थ नंबर है तो इस वाले पर टिक करेंगे। ये सारा काम रफ का होगा, जब विकल्पी क्वेश्चन देंगे तो रफ पर सॉल्व करके तब टिक लगा लेंगे। तो इस तरह से सॉल्व करना है। अब हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, पांच चित्र में वृत्त का केंद्र ओ है, त्रिज्या ओ ए, ये देखिए त्रिज्या ओ ए, ये त्रिज्या है पांच दशमलव जीरो सेमी और जीवा ए बी, जीवा ये ए बी है, इसका लंबाई दे दिया है आठ सेमी। केंद्र ओ से जीवा पर लंब त्रिज्या ओ सी डी खींची गई है। देखिए ओ से लंब ये खींचा गया है ओ सी डी और ये त्रिज्या भी है, ओ से देखिए यहाँ तक मिल गया तो त्रिज्या हो गया है, और ये यहाँ पर लंब भी है, कह रहा है लंब त्रिज्या ओ सी डी खींची गई है। रेखाखंड सी डी की माप होगी। अब देखिए ये रेखाखंड सी डी केवल यहां से यहां तक का जो सी डी है, यहां से यहां तक, इसी का माप पूछा है। तो हम लोग इसका माप पहले नहीं निकाल पाएंगे, पहले हमको क्या करना होगा, इस त्रिभुज से हमको ये देखिए निकालेंगे। ओ ए पांच सेमी दिया है, ओ ए ये देखिए त्रिज्या दे दिया है पांच सेमी का ये, और ए बी, ये ए बी पूरा आठ सेमी दिया, तो हम लोग पहले ये पता कर लेंगे, इतना दूर त्रिभुज के लिए चार सेमी हो जाएगा। और जब ये चार सेमी होगा तो यहां से हम लोग सबसे पहले ओ सी निकालेंगे। ओ सी जब निकाल लेंगे इतना दूरी, तो ये पूरा नहीं बताना हमको, इतना बताना, तो ये पूरा भी पता है, पूरा यही है। देखिए पांच सेमी है तो ये भी पांच सेमी, क्योंकि ये भी त्रिज्या है ये भी त्रिज्या है, तो त्रिज्या हमेशा बराबर होता है। तो जब ये पांच सेमी है तो ये पूरा ओडी की लंबाई पांच सेमी है, और उस पांच में से अगर हम इतना निकाल दें तो ये हमको पता होगा। तो इसलिए पहले त्रिभुज से हम लोग निकालेंगे। तो लिखेंगे क्या, लिखेंगे ओ ए बराबर दिया है, ये ओ से ए तक की जो लंबाई दिया है पांच सेमी दिया है, पांच दशमलव जीरो का मतलब पांच ही हुआ। यहां से देखिए ए सी हम लोग निकाल लेंगे, ए बी की लंबाई देखिए दे दिया आठ सेमी, लिखेंगे यहां चूंकि ए बी बराबर आठ सेमी इसलिए हम लोगों को निकालना है एसी त्रिभुज के लिए, तो एसी का लंबाई क्या होगा, ए बी का आधा होगा, पूरा ए बी है, ए बी का आधा ये होगा, तो ए बी बाई टू करेंगे, ए बी आठ है, आठ मान रखेंगे तो आठ बटे दो भाग करेंगे तो चार सेमी। ये देखिए ए सी की लंबाई अब हमको मिल गई ये चार सेमी और ये पांच सेमी, तो इस त्रिभुज से हम लोग पाइथागोरस प्रमेय लगा लेंगे। लिखेंगे त्रिभुज ए सी ओ में पाइथागोरस प्रमेय से। अब पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण ओ ए है तो ओ ए का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब ओसी है तो ओसी का स्क्वायर प्लस, तो देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर हमने लिखा लंब का स्क्वायर, लंब ओसी है त्रिभुज में, और प्लस आधार देखिए एसी है तो एसी का स्क्वायर। अब सबका मान रखते हैं हम लोग। ओ ए देखिए दे दिया पांच सेमी, तो पांच का स्क्वायर बराबर ओसी, ओसी का मान हमको निकालना है तो ओसी का स्क्वायर प्लस एसी देखिए चार सेमी हमने निकाल लिया है तो चार का स्क्वायर करेंगे, पांच का स्क्वायर पच्चीस बराबर ओसी स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर सोलह, सोलह को इधर करेंगे तो माइनस होगा, पच्चीस माइनस सोलह बराबर ओसी का स्क्वायर, पच्चीस में से सोलह घटाएंगे तो नौ बराबर ओसी का स्क्वायर। हमको ओसी निकालना है। अब ओसी बराबर स्क्वायर को इधर करेंगे तो रूट में होगा नौ, नौ का वर्गमूल हम लोग निकालेंगे तो ओसी बराबर हो जाएगा तीन, सेमी में सब दिया है तो सेमी हो जाएगा। वर्गमूल प्लस माइनस में आएगा तो हम लोग प्लस वाला ही केवल लेंगे। अब देखिए जब हमने ओसी की लंबाई निकाल लिया तीन सेमी और ओडी हमको पूछा क्या है, देखिए ध्यान दीजिएगा, केवल सीडी पूछा है यहां से यहां तक का। हमने पूरा हमको पता है ओडी की लंबाई कितनी होगी, जितना ये लंबाई है। क्यों? क्योंकि एक वृत्त में जितने भी त्रिज्या खींचेंगे सभी त्रिज्या बराबर होंगे। तो जब बराबर होंगे तो यहाँ एक त्रिज्या देखिए दिया ओ ए पांच सेमी, तो ओडी भी त्रिज्या है, ये भी बराबर होगा, मतलब पूरा यहां से यहां तक पांच सेमी होगा। और पांच सेमी में से ओसी पता है ये देखिए तीन सेमी, पूरा पांच सेमी और इतना तीन सेमी, तो ये हमको पता हो जाएगा। पांच में से तीन को घटा लेंगे तो लिखते हैं वही हम लोग लिखेंगे चूंकि ओ ए और ओ डी त्रिज्या हैं, ओ ए और ओ डी त्रिज्या हैं, इसलिए ओ ए बराबर ओ डी होगा, दोनों बराबर होंगे। और बराबर ओ ए देखिए कितना है, ओ ए पांच सेमी है तो ओ डी भी पांच सेमी हो जाएगा। अब जब ओ डी पांच सेमी हो गया तो हमको सी डी निकालना, लिखेंगे इसलिए सी डी बराबर, इस सी डी बराबर क्या होगा, ओ डी पूरा बड़ा वाला है, ओ डी में से हम लोग माइनस कर लेंगे, ये सी डी निकालना तो हम लोग ओ डी में से इस वाले को माइनस कर लेंगे ओ सी को, तो ओ डी देखिए है कितना, पांच सेमी, तो पांच में से ओ सी हमने यहां निकाला है देखिए तीन सेमी, पांच में से तीन घटाएंगे तो यही हमारा सी डी की लंबाई आ जाएगी दो सेमी, यही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उसके बाद देखिए दो सेमी आया है तो यहाँ दो दशमलव जीरो सेमी है, इसी पर टिक कर लेंगे। तो अब हम लोग इस एक्सरसाइज का last question, question number seven देखते हैं। में सत्य और असत्य कथन छांटिए, इसमें सत्य और असत्य बताना, कौन सत्य लिखा गया है इस फिगर को देख के बताना है और कौन असत्य है। तो हम लोग देखते हैं, कह रहा है एसी बराबर सीबी, कह रहा है एसी बराबर सीबी, क्या ये और ये दोनों बराबर होंगे? तो आप लोग लिखेंगे सत्य है, लिखेंगे पहले वाले को सत्य। क्यों? क्योंकि हमने बताया था जब कोई केंद्र से किसी जीवा पर लंब डाला जाएगा तो लंब दो भागों में बांटता है, हमने बताया था दो बराबर भागों में, हमने दो पर में बताया था आप लोगों को। तो ये दोनों बराबर होंगे, एसी बराबर सीबी, यानी कि सत्य दिया। अब यहां देखते हैं, कह रहा है ए बी बराबर एसी का आधा, जो ये ए बी कह रहा है एसी का आधा है, देखिए उल्टा कहा है, ए बी को कह रहा है, ए बी को कह रहा है एसी का, एसी का आधा है, तो आधा कहाँ है देखिए उल्टा दिया है, मतलब असत्य है। यहां देखिए कह रहा है ए बी बराबर टू ए सी, मतलब दूना है ए सी का, जो ए बी है, ए बी जो है ये पूरा बड़ा वाला ए सी का क्या है, दूना है कह रहा है, तो सही है। देखिए ए सी इतना ही है, इसका दूना होता है ये, तो वही कह रहा है ए बी जो है ए सी का दूना है, मतलब सत्य है। यहाँ देखिए ओसी बराबर कह रहा है, ये ओसी बराबर O A square minus A C square root में। तो इसको समझने के लिए क्या करेंगे, पहले फार्मूला आप लोग लिख के समझ लेंगे। कैसे, यहां से देखिए हम लोग ऐसे थोड़ा सा लिखते हैं, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर इस त्रिभुज के लिए। तो देखिए ये होगा। अब यहां से देखिए क्या कहा है, ओसी बराबर, तो हम लोग थोड़ा सा लिखते हैं ओसी के लिए कहा है, तो हम लोग इसको इधर कर लेते हैं। तो यहां होगा ओ ए स्क्वायर और ये इधर आएगा तो माइनस में ए सी स्क्वायर होगा और बराबर बचेगा क्या, ओ सी स्क्वायर। यही ओ सी स्क्वायर बराबर कहा है, देखिए ओ सी बराबर, स्क्वायर को हम लोग इधर जब करेंगे तो वर्गमूल में होगा, मतलब रूट में हो जाएंगे ये O A square minus A C square बराबर इधर बचेगा केवल ओ सी। तो देखिए ओ सी बराबर O A square minus A C square, देखिए वही हो रहा है फार्मूला। तो इसका मतलब ये क्या है, सत्य है। और यहां से अब देखिए कह रहा है ए सी बराबर, ए सी बराबर कह रहा है O A square plus O C square. तो इसके लिए भी हम लोग अब देख लेंगे, फार्मूला को फिर से देखते हैं। देखिए हम लोग एक बार फिर से यहां से लिखेंगे कर्ण का स्क्वायर, कर्ण है देखिए ओ ए, ओ ए का स्क्वायर बराबर होगा लंब का स्क्वायर, लंब ओ सी है, और प्लस आधार का स्क्वायर, आधार ए सी है। हम लोग यहाँ ए सी का पूछा है तो ए सी के लिए निकालेंगे जब, तो लिखेंगे ओ ए स्क्वायर, इसको इधर भेज लेंगे माइनस ओ सी स्क्वायर और बराबर यहाँ बचेगा ए सी स्क्वायर। हमको ए सी का निकालना है, स्क्वायर को इधर करेंगे तो वर्गमूल होगा ओ ए स्क्वायर और माइनस ओ सी स्क्वायर और बराबर यहाँ बचेगा केवल ए सी। तो देखिए ए सी बराबर हमारा इतना आया, यहाँ ए सी बराबर इतना दिया है, हमारा माइनस में है, ये प्लस में दिया है, तो मतलब ये असत्य है। तो इस तरह से पूरा ये एक्सरसाइज थर्टीन ए कंप्लीट हुआ। अब इसके अगले पार्ट में आप लोग थर्टीन बी के लिए कुछ प्रमेय है उसको देखेंगे, उसका इंट्रोडक्शन और फिर आगे एक्सरसाइज देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।